C.I.E.T.N.C.E.R.T. दोरा प्रस्तुत है प्रक्चा बारह के लिए हिंदी की द्वनी पाठे पुस्तक आरो भाग दो आईए सुनते हैं आरो भाग दो का पहला पाठ हरिवंश राय बच्चन प्रिष्ट संख्य तीन से आठ तक प्रिष्ट संख्या तीन कवी परिचय हरिवंश राय बच्चन जन्म सन 1907 इलाहबाद प्रमुक रचनाई मधुशाला 1935 मधुबाला 1938 मधुकलश 1938 निशा निमंत्रन एकांत संकीत आकुल अंतर मिलन यामिनी सतरंगिनी आरती और अंगारे नए पुराने जरोखे तूटी फूटी कडियां का व्यसंग्रह क्या भूलूं क्या याद करूं नीड का निर्मान फिर बसेरे से दूर दशद्वार से सोपान तक आत्म कथा चार खंड हैमलेट, जनगीता, मैकबेथ, अनुवाद, प्रवासी की डाइरी, डाइरी, उनका पूरा वानमय, बचपन ग्रन्थावली के नाम से दस खंडों में प्रकाशित निधन, सन 2003, मुंबई में, पूर्व चलने के बटोही बाट की पहचान कर ले 1942 से 1952 तक, इलहबाद विश्व विद्याले में प्राध्यापक, आकाश्वानी के साहित्यक कारिक्रमों से संबध, फिर विदेश मंत्राले में हिंदी विशेशग्य रहे दोनों महायुद्धों के बीच मध्यवर्ग के विक्षुब्ध, विकल मन को बच्चन ने वानी का वर्दान दिया, उन्होंने चायावाद की लाक्षनिक वक्रता के बजाए सीधी साधी जीवन्त भाशा और समवेदन सिक्त गेश यली में अपनी बात कही व्यक्तिगत जीवन में घटी घटनाओं की सहज अनुभूती की इमानदार अभी व्यक्ति, बच्चन के यहां कविता बन कर प्रकट हुई ये विशेशता हिंदी का विसंसार में उनकी विलक्षन लोक प्रियता का मूल आधार है मध्य युगेन फारसी के कवी उमर खयाम का मस्तानापन, हरिवंश राइब बच्चन की प्रारंभिक कविताओं विशेशकर मधुशाला में एक अद्भुद अर्थ विस्दार पाता है जीवन एक तरह का मधु कलश है, दुनिया मधुशाला है, कल्पना साकी और कविता वो प्याला जिसमें ढालकर जीवन पाठक को पिलाया जाता है कविता का एक घूंट, जीवन का एक घूंट है पूरी तनमयाता से जीवन का घूंट भरें कड़वा खटटा भी सहज भाव से स्विकार करें तो अंततह सूफियाना सी बेख्याली मन पर चाएगी एक के बहाने सारी दुनिया से इश्क हो जाएगा और तेरा मेरा के समस्त चगड़े काफूर हो जाएंगे इसे बच्चन का हालावादी दर्शन कहते हैं ये बात ध्यान देने योग है कि उनकी युग बोध संबंधी कविताएं जो बाद में लिखी गई उनका मूल्यांकन अभी तक कम ही हो बाया है बच्चन का कवी रूप सबसे विख्यात है पर उन्होंने कहानी, नाटक, डाइरी आदी के साथ बहितरीन आत्मकता भी लिखी है जो इमानदार आत्म स्विक्रिती और प्रांजल शैली के कारण निरंतर पठनी ये बनी हुई है प्रिष्ट संख्या चार कविता परिचय यहां उनकी कविता आत्म परिचय तथा गीत संग्रह निशा निमंत्रन का एक गीत दिया जा रहा है अपने को जानना दुनिया को जानने से ज्यादा कठिन है समाज से व्यक्ति का नाता खटा मीठा तो होता ही है जग जीवन से पूरी तरह निरपेक्ष रहना संभव नहीं दुनिया अपने व्यंग्य बान और शासन प्रशासन से चाहे जितना कष्ट दे पर दुनिया से कटकर मनुष्य रह भी नहीं पाता क्योंकि उसकी अपनी अस्मिता, अपनी पहचान का उच्स, उसका परिवेश ही उसकी दुनिया है अपना परिचय देते हुए वो लगातार दुनिया से अपने द्विधात्मक और द्विंद्वात्मक संबंधों का मर्म ही उद्घाटित करता चलता है और पूरी कविता का सारांश एक पंक्ती में ये बनता है कि दुनिया से मेरा संबंध प्रीती कलह का है मेरा जीवन विरुद्धों का समन जस्य है उन मादों में अवसाद, रोदन में राग, शीतलवानी में आग मेरा जीवन विरुद्धों का समन जस्य है उन मादों में अवसाद, रोदन में राग, शीतलवानी में आग विरुद्धों का विरुद्धा भास मूलक समन जस्य साधते साधते ही वो बेखुदी, वो मस्ती, वो दिवानगी व्यक्तित्व में उतराई है कि दुनिया में हूँ, दुनिया का तलबगार नहीं हूँ, बाजार से गुजरा हूँ, खरीदार नहीं हूँ, जैसा कुछ कहने का ठस्सा पैदा हुआ है ये ठस्सा ही चाया वादोत्तर गीति काव्य का प्राण है किसी असंभव आदर्श, यूटोपिया की तलाश में सारी दुनियादारी ठोकरा कर, उस भाव से दुनिया से इन्हें कोई वास्ता नहीं है प्रीती कलह का यही फितान और विरोधा भास का ये विग्रह, इन्हें दूर टिम्टिमाते तारे की अबूज रहस्यात्मक्ता से लहालोट रखता है निशा निमंत्रन से उद्रित गीत में, प्रकृती के द्यानिक परिवर्तन शीलता के संदर्भ में, प्रानी वर्ग, विशेशकर मनुष्य के धड़कते हृदय को सुनने की का व्यात्मक कोशिश है बहुत ही सरल, सर्वानु भूत बिम्बों के जरिये किसी अगोचर सत्य की रूहानी छुवन मैसूस करा देना, बच्चन की जो अलग विशेशता है, ये गीत उसका एक बेहतर नमूना है किसी प्रिय आलंबन या विशेश से भावी साक्षातकार का आश्वासन ही, हमारे प्रियास के पगों की गती में चंचल तेजी भर सकता है अन्यता हम, शिथिलता और फिर जड़ता को प्राप्त होने के अभी शिप्त हो जाते हैं गीत इस बड़े सत्य के साथ समय के गुजरते जाने के एहसास में, लक्ष प्राप्ती के लिए कुछ कर गुजरने का जस्पा भी लिये हुए है प्रिष्ट संख्या पांच कविता आत्म परिचय मैं जग जीवन का भार लिये फिरता हूँ, फिर भी जीवन में प्यार लिये फिरता हूँ कर दिया किसीने जनकृत जिनको चूकर, मैं सासों के दोतार लिये फिरता हूँ मैं स्नेह सुरा का पान किया करता हूँ, मैं कभी न जग का ध्यान किया करता हूँ जग पूछ रहा उनको जो जग की गाते मैं अपने मन का गान किया करता हूँ मैं निज उर के उदगार लिये फिरता हूँ है यह अपूर्ण संसार न मुझखो भाता मैं स्वपनों का संसार लिये फिरता हूँ मैं जला हृदे में अगनी दहा करता हूँ सुख दुख दोनों में मगन रहा करता हूँ जग भव सागर तरने को नाव बनाए मैं भव मौजो पर मस्त बहा करता हूँ उन मादों में अवसाद लिये फिरता हूँ जो मुझको बाहर हसा, रुलाती भीतर मैं, हाई, किसी की याद लिये फिरता हूँ कर यतन मिटे सब, सत्य किसी ने ना जाना नादान वही है, हाई, जहां पर दाना फिर मूड न क्या जग, जो इस पर भी सीखे मैं सीख रहा हूँ, सीखा ग्यान भुलाना मैं और, और जग और, कहा का नाता मैं बना-बना कितने जग, रोज मिटाता जग जिस प्रित्वी पर जोडा करता वैभव मैं प्रतिपक से उस प्रित्वी को ठुकराता मैं निजरोदन में राग लिये फिरता हूँ शीतलवानी में आग लिये फिरता हूँ हो जिस पर भूपों के प्रसाद निछावर मैं वह खंडर का भाग लिये फिरता हूँ मैं रोया इसको तुम कहते हो गाना मैं फूट पड़ा तुम कहते छंद बनाना क्यों कवी कहकर संसार मुझे अपनाए मैं दुनिया का हो एक नया दिवाना मैं दीवानों का वेश लिये फिरता हूँ मैं मादकता निशेश लिये फिरता हूँ जिसको सुनकर जग झूँम जुके लहराये मैं मस्ती का संदेश लिये फिरता हूँ दिन जल्दी जल्दी ढलता है हो न जाये पत में राद कहीं मन्जिल भी तो है दूर नहीं ये सोच थका दिन का पंती भी जल्दी जल्दी चलता है दिन जल्दी जल्दी ढलता है बच्चे प्रत्याशा में होंगे नीरों से ज्ञांक रहे होंगे ये ध्यान परों में चिडियों के भरता कितनी चंचलता है दिन जल्दी जल्दी ढलता है मुझसे मिलने को कौन विकल मैं हूँ किसके हित चंचल ये प्रश्ण शिथिल करता पद को भरता और में विवहलता है दिन जल्दी जल्दी ढलता है प्रिष्ट संक्या आठ अभ्यास कविता के साथ प्रश्ण एक कविता एक और जग जीवन का भार लिए घूमने की बात करती है और दूसरी और मैं कभी न जग का ध्यान किया करता हूँ विप्रीच से लगते इन कथनों का क्या आशय है प्रश्ण तो जहां पर दाना रहते हैं वही नादान भी होते हैं कविने ऐसा क्यों कहा होगा प्रश्ण तीन मैं और और जग और कहा का नाता पंक्ति में मैं और और जग और कहा का नाता पंक्ति में और शब्द की विशेशता बताईए प्रश्न चार, शीतल वाणी में आग के होने का क्या अभिप्राय है प्रश्न पांच, बच्चे किस बात की आशा में नीडों से चांक रहे होंगे प्रश्न चै दिन जल्दी जल्दी ढलता है कि आवित्ति से कविता की किस विशेशता का पता चलता है कविता के आसपास संसार में कष्टों को सहते हुए भी खुशी और मस्ती का महौल कैसे पैदा किया जा सकता है आपसदारी जैशंकर प्रसाद की आत्मकत्य कविता के कुछ पंक्तियां दी जा रही है क्या पाठ में दी गई आत्म परिचय कविता से इस कविता का आपको कोई संबंध दिखाई देता है चर्चा करें आत्म कथे मधुप गुन-गुना कर कह जाता कौन कहानी ये अपनी उसकी स्मृती पाठे बनी है ठके पथिक की पंथा की सीवन को उधेड कर देखोगे क्यों मेरी कंथा की चोटे से जीवन की कैसे बड़ी कथाएं आज कहूं क्या ये अच्छा नहीं कि औरों की सुनता मैं मौन रहूं सुनकर क्या तुम भला करोगे मेरी भूली आत्म कथा अभी समय भी नहीं ठकी सोई है मेरी मौन व्यथा जय शंकर प्रसाद इसी के साथ आरो भाग दो का पहला पार्ठ यहां समाप्थ हुआ इसके बाद पार्ठ दो आता है प्रस्तुती CIET, NCERT, नई दिल्ली, भारत